के जैसे आप मेरे पास आए बैठे हैं मैरू बरू वे यारू जा कम ये करम है करम है मैरू बरू वे यारू जा कम ये करम है करम है मैरू बरू वे यारू जा कम ये करम है मैरू बरू वे यारू जा कम ये करम है मैरू बरू वे यारू जा कम ये करम है मैं रूबरू रूए यार हूँ क्या कम ये करम है सबसे हसी खुदा की कसम मेरा सनम है सनम और अब किरांची से आएवे हमारे महमान नात खां जनाब नसुल्ला खानूरी साहफ से गुजरेश है कि वो आएं और बारे के लिए रूत महाब से लिए में हदे नात खांच करें जनाब नसुल्ला खानूरी से बलागल अलाब कमाले कशाब तो जाब जमाले है सुना जमी और खिसाले है सुना जमी और खिसाले सुना जमी और खानूरी से बलागल अलाब कमाले मैं दावत-खताब दे रहा हूं हमारे मुलतान से आयों महमान हजरत अल्लामा मुलाना फारुख से दी सहाब को अम्मा बादू फाओजू बिल्लाह मिन श्श्यतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम अरूस बिलाद हैदराबाद के जिन्दा दिल शहरियो और पाकिस्तान के तूलो अर्से इस अजिम श्शान और फकीद अल्मिसाल दीनी रूहानी इज्टिमा में तश्रीफ लाने वाले मेरे बुजर्गो लाएके महबत नौजवान दोस्तों दरगाहे फलक पाएगा हजरते जिगरगोशा गौस आजम स्यद सखी अबदुल वहाब जिलानी रहमतुल्ह ताला अल्या पर ये अपनी मिसाल आप इज्टिमा में हाजर होकर बड़ी साद्थ और बड़ा एजाज महसूस कर रहा हूं और मेरी खुश किसमती ये है कि मुझे पहली मरतबा हैदर अबाद में तो हम 20 मरतबा आए लतीफ अबाद में आपके शहर में लेकिन अब के ये इन फिरादियत है कि इस दोर की वो अजीम जलील हस्ती जिसने अपनी तालीमात के जरीए पाकिस्तान ही में नहीं पूरी दुनिया में जिकरुल्ला का पर्चम बलंद किया उनकी मौजूदगी में कुछ अर्ज भी कर रहा हूं और उनके दीदार से गौहर मुराद भी हासल कर रहा हूं तेरा शाही मेरा शाही गौहर शाही आश्कों के दिल का माही गौहर शाही गौहर शाही वो मर्द कलंदर जिसने अमरीका और योरप के एवानों में अल्ला का जिकर बलंद किया और हम पाकिस्तान में जहां जहां पहुँचे अलहम्दुल्ला हमें सदा सरफरोश वहां जरूर सुनाई दी मेरे देरीना दोस्त मेरे भाई जनाब मुहम्मद आरिफ मेमन मैं उनके शुकर गुजार हूँ कि उन्होंने मुझे इस मेफिल में याद फर्माया ये मेरी जिन्दगी का कीमती दिन है और बड़ी कीमती साहते हैं अब सोचने की बात ये है जब सरफर काइनात अलाई सलाथ वस्सलाम कियाम कियामत तक के नबी है आपकी नबूवत आपकी रिसालत आपकी हिदायत आपका पेगाम आफाकी है आलमगीर है जहांगीर है रंग नसल जमाना इलाका खिते की तहदीद और तख्सीज के बगएर रब काइनात ने कहा अब सवाल प्यादा हुआ अगर नबूवत का फैस जारी है तो ये वलायत क्या है वजूर वाला तो ये सिलसले तरीकत क्या है ये गोसियत ये कुत्बियत ये तरीका हाए मारेफ़त ये सलासले तरीकत क्या है तो ये फर्मान रसूल है मेरे नबी ने कहा अलाई सलात वस्सलाम के अंबियां अल्ला के नबी अल्ला के प्रगंबर माल औ दौलत छोड़ कर नहीं जाते वो दराहे मों दनानीर नहीं चोड़ते वो इल्म की मिराश छोड़ते है और नबीयों का वारस वो है जो उनके इल् अलूम नबूवत के हामिल इल्म शरीयत के माहर इल्म तरीकत के तरिया के घवास और शनावर अल्ला ने हमें अता फर्माई सर्फरोशो पाकिस्तान के कोने कोने से आने वालो और अपने शेख तरीकत के दीदार से एक्तिसाब फैस करने वालो सुनो हमारा मसलक है बोलिए हम वारा मसलक हमें इसलिए के वली हमारे गौस हमारे कुत्ब हमारे अबदाल आउताद अस्याद अफराद कुत्ब लक्ताब हमें गौस अलगवास हमें फर्द अफराद हमें सेद अस्याद हमें गौस अजम हमें खाजा गरीब नवाज हमारे खाजाज मेरी हमारे दाता हजवेर हमारे ये सारे हमारे हैं अरे जिन के पास इतनी बड़ी काइनात हो उनको बख्षिश के लिए और क्या चाहिए आज जशन गोसिया है मैं अभी आरब भाई से कह रहा था कि कल हमने हजरत पीरान पीर सेदना जमाल अद्दीन मुसा पाक शहीद रहमत अल्या अल्या के दर्बार पर जो हुजूर गोसिया आजम सेदना अब्दलकादर जिलानी के जिगर गोशा है मुल्तान में वहां बड़ी जारवी शरीफ में हाजरी दी और आज गोसिया आजम के पोते हुजूर सेद अब्दलवाब जिलानी के आस्ताने पे आए हमारा सफर गोस के आस्ताने से गोस के आस्ताने तक है और इस दोर के वलिय कामिल की क्यादत में आओ अभी मैंने ये बात सुनी के हजरत किबला बातरी के उवैसियत शैद बांडते हैं जैनी मरवज अन्दास से हटकर निगाहों से अफकार से तालीमात से इर्शादास से और अजदिल रेजद अजदिल खेजद बरदिल निकलती हैं दिलों में उतर जाती हैं कहाल दोस्तों ने कि हमारे पीर का फैद हाथों के जरीए नहीं दिलों के जरीए तो पिछले साल हम लतीफ अबाद में आये तो आरे भाई ने से बड़ी गुफटगू रही अरबाब जवाहर के फत्वों के बारे में मैंने का जनाब इसकी कोई फिक्र नहीं जो इल्म तरीकत से दूर है वो क्या जाने कि काईनात तरीकत क्या है बहरे मारे फत्त क्या है देखे इमाम राजी तफसीर राजी वाले इतने बड़े फलस्फी इतने बड़े इमाम लाजिक के इमाम मंतिक के इमाम आखरी वक्त आया शैतान दलील उसे रद कर दिया शैतान ने तीसरी दलील चौथी पाचवी छटी दस दलाइल बीस बराहीन इकातिया दलाइल सातिया दिये शैतान ने एक एक करके रद कर दिये शैतान जाहिल नहीं आलिम है फरिश्टों को पढ़ाता रहा है मुखल्मुलमलकूत रहा है दोस्तों अगर इल्म जरीय नजात होता तो शैतान बख्षा जाता अगर इबादत बख्षिश की जमानत होती तो शैतान से बढ़कर इबादत कुरे अर्ज पर कौन कर सकता है जिसने च्छे करोड बरस सजदे किये च्छे करोड बरस कोई चप पैसा नहीं अगर शैतान के सुझूद तक्सीम किये जाएं तो कुरे अर्ज पर कोई इन जगा न बचे शैतान की अबादत जैसी अबादत आप नहीं कर सकते मगर वो मर्दूद हुआ दोस्तों तबज्जो कीजे दिल के कानों से सुनिए अरे अबादत बख्षिश की जमानत नहीं महबत बख्षिश की जमानत है तो दोस्तों देखिए हमारा कीदा अल्ला ने नबूवत के बाद नबूवत की जिमादारी तबलीग की दो गरोहों के सपुर्द की मैं कह रहा था न के नबीयों के बाद वलीयों की क्या हाज़त है अल्ला ने नबूवत की जिमादारी ये तबलीग उसका कारे मुफवजा दो जमातों के सपुर्द किया एक और या की जमात दूसरी उनी के ताबे और अलमा की जमात अल्फास पे गोर करें वो आलम नहीं जो जाहिदे 黑श कहे अरे वो आलम है जो ना किसी जो किसी ना किसी वली का गुलाम है आइए मेरे अलफास पे गोर करें इतना बड़ा इच्प्वाँ, म्साली इच्प्वाँ और बेमिसाल इच्प्वाँ पाकिस्तान की अत्राफ उ अक्नाफ का नुमाइन दे इस्तिमा जहां जहां आवाज पहुचेगी इन्शालला फाइदा होगा अल्ला ने बदन की बीमारियों के लिए होकमा यूनान पैदा की और दिल की बीमारियों के लिए होकमा इमान पैदा की हमारा जिस형 पाक कराना तुम्हारा लिबास तुम्हारा बदन तहारत जाहिए ये उलमा के सपुर्स तुम्हे मुसले पेह खड़ा करना ये आल्म का काम है और तेरे दिल को खुुदा से मिलाना ये वली का काम है तालीम आलिम देता है इमान की गारंटी फली देता है ओ जशन गौस्या में आने वालो गौस्या कार्फरंस में आने वालो गौस्या आजम के जिगरगोशे के आस्ताने पे बैठने वालो आओ जिकन उल्ला की सदाएं बलंड करने वालो आओ सुनो क्यामत का दिन होगा अल्लाः मस्नद अदल पर तवज्जो हुजूर मकाम महमूद पर गोस आजम हुजूर के आगे हुजूर की गोद में और हम लोग कोई चिश्टी कोई गादरी कोई नक्षबंदी कोई सोहरवर्दी कोई वैसी खड़ा है हाथ बांदे इसलिए के यो मनदो कुल लू नासिम बे इमामिहम क्यामत के दिन हर एक को उसके पेशवा के नाम से पुकारा जाए तो उल्माए किराम ने लिखा के इससे मुराद शेख तरीकत है कहा जाएगा ओ चिश्टीो आओ खाजा गरीब नासि के घुलामों इधर आओ ओ नक्षबंदियो खाजा बहावद्दीन के मानने वालो इधर आओ कहीं कहा जाएगा ओ सोहरवर्दियो शेख शहावद्दीन सोहरवर्द के गुलामो इधर आओ कहीं कहा जाएगा ओ काद्रियो ओ गौसियाजम के फैद पाने वालो आओ इधर आओ तो आला हजरत, इमाम एहमद रजाखा खां बरिल्वी रहमतुला आला है कहते हैं कि हम हुजूर की बारगा में जाएंगे, हात बांदेंगे, सर जुकाएंगे, जोली फैलाएंगे और कहेंगे कि तेरी सरकार में, है है, उस मनजर को जहन में लाइए कि तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, शफात करने वाला, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गाउस है और लाड लाबेता ते लेकिन खुदागवा है तमाम कुल्फतें तमाम सहूबतें तमाम ठकावट तमाम जहनी नफसियाती खौफ उतर गया जब आपको देखा और आपके शेख तरीकत को देखा मैं सदाए सर फरोश का कारी हूं मस्तकिल पढ़ता हूं हजरत को इन जहरी निगाओं से पहली बार देखा और तमारी जैसी शबाहत को ढूड़ता था दिल तमारी जैसी शबाहत को ढूड़ता था दिल तमारी शकल नदेखी थी जिस जमाने में और आज उसी शेख की मजूदगी में जिगर गोशाएं गोस आजम फर्जन्द गौसल वरा हजरत सखी सेद अब्दलवाब जिलारी रदियल्लावनों के दर्वार पर ये कहते है मौलाना हस्त मुहारी रईसल मतगजलीन का शेर पड़कर अपने अकीदे का इधार करते है हस्त कोई मदद ने करे क्या मजाइका काफी है गौस आज़म जीला मेरे सामई इनकराम अबाब के सामने वो खिताब होना चाहता है कि जिस हस्तिय मुहाजम ने अपनी तबलीग और अपनी तरीकत की तालीब को पहनाने के लिए एक टूटे हुए स्टूर पर बैट कर भी तबलीग की और जमीन के रेज़ारों में पत्थरों पर बैट कर नौजमानों की अल्ला की तरफ बुलाया और आज पाकिस्तान में नहीं बलके बेन लुक्वामी स्टा पर मजूसियों को काफिरों को इसायों को हिंदियों को गर मशूरूत तर पर इसमेजाद की दौलर से हमकिरार कर दिया समात फरमाएए पीरो मुषिद सरफरस्त अबानी अंजमन सरफरोशान इसलाम किपला आलम मुहतरम रियाजमत गोर्शाई साथ का खिताब इस तक्बाल फरमाएए तेरा शौही मेरा शौही दुनिया पर है किसकी शाही आशिकों के दिल का माही मेरा माही तेरा माही अधुलाइ मिन शेयत टावनिर्जीम बिस्मिल्लाइ रफ़ानिर्गीम अजीज आतीर二 असलाम ऩ। अरब्सद्र आने का मकस्त कोई स्यासित नहीं है कोई फितना नहीं है कोई हकूमत पर नुक्ता चीनी नहीं है हर शेहर में हर कस्वे में हर घर में एल दिल मौजूद होते है उनको निकालना मकसद है और गौस पाक की तालीम उनके दिलों में डालना मकसद सبحاناللہ हुजूर पाय के जमाने में दो तरगा इलम था एक जाहरी एक बात नही एक इलम जबान व् dependent वी एक उलम दिल वलों के लिए जबाने पाय को श्रीयत बोलते हैं पुर दिल वाले इलम को तरीकत बोलते हैं आपके जमाने में जन लोगों ने सिर्फ जबानी इलम पे कनाथ करी उनहीं मेंसे कोई खारज हुआ और कोई मुनाफ़ हुआ और आज वही जबानी इलम वाले 72 फर्कों में तक्सीम हो गये और जन लोगों में वो बातनी इलम दिल वाला इलम भी हास्ल किया वो तो ये साहबी है या रसुलिल्ला कहला है और वल्यों से भी आला मकाम असल करके चले गए जबानी इल्म की तश्री जरूरी नहीं वो हर कोई जानता ही है उसको जतना तूल पकड़े गया है इतना एक निया फिरका बन जाएगा लेकन वो जो बातनी इल्म है उसकी बात करना जरूरी है वो बातनी इल्म किताबों में नहीं मिलता कुरान मजीर में सिर्फ उसके इशारे है कि खिजर लिएसलाम के इल्म अला दुनी था या ल्ला ताला अपने रसूलों में से जिसको चाहे इल्म-गाइब के लिए चुन लेता है अदीश भी में भी इशारा है अज़त अबू हरीरा रादियल्ला ताला फरमाते हैं कि मुझे हजूर पाक से दो इल्म असल हुए एक तुम्हें बता दिया अगर दूसरा बताओं तुम मुझे कतल कर दो अज़ूर पाक फरमाते हैं कि मुझे तीन इल्म असल हुए एक जबान वालों के लिए एक दिल वालों के लिए एरेक्सर मेरे लिए बहुत से लोगों ने कुरान मजीद की तफसीरें लिखी उस इल्म को ढूने में के कोश़् करी लेकन वो इल्म नहीं मिला वह मैं मिलता हदीसों मैं मिलता तqui पिर वो कहां मिलता है वो इल्म अज़ूर पाकِ सीने मुंबारक में मिलता है बद्आनल्लाए और सीना बैसीना सीना मस्तहक लोगों को मिलता है जिस तरह जहरी इल्म के लिए सफध कागज चाहिए इसी तरह उस बातनी इलम के लिए सफैल सीना चाहिए अगर किसी शेक्स ने अंदाना देखा हो उसे कहा जाएं ये हवा में उड़ेंगा ये चूचू करेगा उ कहेगा तू गलत कहता है ना इसकी टांगें ना जबाने ना पर है ये किस तरह उड़ेगा वो तुमारे बेज़े की नकल है उसके नाम बेज़ा है तुमारे अंदर बेज़ा ना सूती है उसकी ओपर तीन चिलके हैं और इसकी ओपर एक लग असी हजार जाले हैं उसको जाहरी करमी की जरूरत है और इसको अल्लह की करमी की जरूरत है उसको मुर्गी चाहिए और इसको मुर्षद चाहिए नेरा शाहि अश्कों के दिल का माही दुनिया पर है किसकी शाहि उस बैजे के अंदर एक चूजा बंदा है दिखता नहीं है लेकर एक चूजा बंदा है और इस बैजे नसूती के अंदर एक फरिश्टा बंद है देखता नहीं है लेकिन एक फरिश्टा बंद है जब वो अंडा फड़ता है एक चूजा निकलता है बगार सिखे सिखाए चूँचू करता है उसकी फित्रत है चूँचू और जब ये बैजा नसूड़ी फड़ता है तो ये बगार सिखे सिखाए अल्ला अल्ला करता है अल्ला अल्ला इसकी फित्रत यहां से फिर वो आदमी देखता है मैं अल्ला अल्ला नहीं करा मेरे अंदर से कुछ जीज अल्ला अल्ला करी है वो प्रिंदा बेदार हो गया यहां से फिर दो तरह की तस्वी चलती है एक जबान वालों की तस्वी और एक दिल वालों की तस्वी जबान वालों की तस्वी बजारों में बिखती है उसके क्ये काम है सिर्फ टिक टिक करना जबान करती है टिक वो करती है अल्ला जबान करती है टिक वो करती है अल्ला अब बगर तस्वीके भी अल्ला ला हो सकता है लेकि उन्हों तस्वीक को क्यों जरीया बनाया है जिस तरह बादल आपस में टकराते हैं तो बिजली बनती है इसी तरह जब Allah Allah आपस में टकराता है तो नूर बनता है लेकन आप रहा शवाल किए नूर इबादत है, रूहानियत नहीं है क्योंकि तस्वीब बार है अल्ला अल्छा भी बार है और जो नूर बना वह भी बार है अब सारी अमर तस्वीब पड़ते रहें आबद हैं रुछानी नहीं हो से उसी तरह भी तस्वी तुमारे अंदर है वो भी हर वक टिक टिक कर रही है उस टिक टिक के साथ ये जबान अल्लाला नहीं कर सकती वो जो अंदर बेगार हो चुका है उसने अल्लाला कर रही है वो एक मखलूक है उस गोश के लोज़े का नाम फवाद है और उस मखलूग का नाम कलब है अब तुम उसके उस्ताल बन गए तेन साल तक तुमने उसके साथ अल्ला अला मलाई कि तेरी तस्वीह है कभी हटी कभी मिली और तेन साल के बाद इतना पुखता होगी कि तुम डट कर सोते रहे और वो लाला करता रहा है सज़ैनला साथ सुल्तान बहुरैंमत अल्ला फरमाते हैं कुछ जाक देँ सुते हो तो कुछ जाक देँ कुछ लोग ऐसे हैं तो सारी राज जाकर भाद करते हैं लेकिन सोय हूँ में शामल है और कुछ लोग विस्त्रों पे सौ रहे हैं उनके दिल अलाला करे हैं अजूर पाक फरमाते हैं हम सोते हैं हमारे दिल ने सोते हैं अब उन धड़कनों को के काम है वो खुण को आगे बेचती हैं नस नस में पुचाती हैं फिर खुण दिल में आता है फिर वो उसको नस नस में पुचाती है अब उन धड़कनों के साथ अल्ला अल्ला मिल गया अब वो अल्ला अल्ला उस धड़कन के जरीए नस नस में चला गया पूरे खूर में चला गया अल्ला अल्ला को नस नस में पुचाने का और कोई तरीका नहीं है जब नस नस में चला जाता है पर सीना आता है、 इनके मुथ बहतराजार होते हैं दिलने एक दफ़ा अल्ला करी बहतराजार आवाजें यहां से भी कुझी फेर इलाम एक बाल ने फरमाया फिर खुद बंदे से खुद पोछे बता तेरी बताया कि कुदी को कर बना इतना और खुली का मतलब समझाया खुली का सरे नहाँ ला इलाह इलाह इल्लाह तो ला इलाह इल्लाह का इतना जिकर कार है कि लोग कें पागल हुगए और मनाफक कें रियाकार है यहां फिर किसी शेर ने ये भी लिख दिया गुनागार पहुंचे दर-इपाक पर जहद औ पारसा देखते हुआ सुभान अलाँ सुभान बाई जहद औ पारसा के लिए तो उल्मा हैं गुनागारों को तो मश्जद में नहीं आने देते हैं तपर गुनागारों का भी सिहानलादth जब कोई नेकी करता है जेड अपारसान, नमाज बढ़ता है नेकी करता है उसके किताब पे नेकी लिखते हैं फरिश्टे लेकिन एक और साथ और भी अमल हो जाता है उसके दिल में थोड़ा सा तकबबर आ जाता है पिर नेकियां करता रहता है किताब नेकियों से बार गई और दिल तकबर से बार गई क्योंको तकबर के निकालने के लिए इल्म बातन है इल्म बातन उसने सीखा है नहीं अल्ला ताला कभी कभी अपनी मखलूग को देखता है उस आबस जाहित को भी देखा वो कताबों को नहीं देखता वो दिलों को देखता है जब दिल को देखा तो तकब्र से ब्रापाया तो अल्ला ताल्ला उससे बेजार हो गया अल्ला ताल्ला उससे बेजार हो गया अब वो जो गुनेगार था उसने किया वो गुना करता रहा उसकी किताब किताब पर भी गुना लिखते रहे दिल पे भी एक स्या दबा लगाते रहे अत्य क्या हुआ है कि उसकी किताब वो भी गुना उसे भर गई और दिल भी गुना उसे काला हो गया उसने क्या किया किसी मर्द एकलंदर का दामन थाम लिया उसने उसको दिल को साफ करने का तरीका बता दिया किताब को मिटाना नहीं सिखा सका लेकिन दिल को साफ करने का तरीका बता दिया अधीश रीम है कि हर चीज को साफ करने के लिए कोई नहीं कोई उत्यार है और दिल को साफ करने लिए जिक्रिय अल्ला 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 से खा दिया अल्ला से उसका दिल चम्मक उठा साफ शिफाफ हो गया अल्ला ताला ने फिर उसको भी देखा जब उसको देखा ता अल्ला ताला उसके मेरबान हो गया अल्ला और अल्ला करने वालों में एक और खासीत भी पैदा हो जाती है क्योंकि अल्ला ताला बहुत सखी है और अल्ला अल्ला करने वाले भी बहुत सखी हो जाते है एक दिन ईसाय लाहिस्वाम ने शैतान से पूछा कि तेरा बेतरीन दोस्त कोन है उसने कहा कि कंज्यूस आबद कि वो कैसे कि उसकी अबादत को उसकी कंज्यूसी राइगां कर देती है तो तेरा सबसे बड़ा दुश्मन को ने उसने कहा कुनेगार सगी कि वो कैसे कि उसके गुन्हों को उसकी सिखाव जला देती है जब किसी के दिल में नस नस में नור चला जाता है उसको पिर नूर बोलते हैं कुछ लोग तो हजूरर पाक को भी नूर नहीं मांते हैं लेकिन जिसकी नस नस में नूर चला जा जाता है एक आपजाता है आल्लाह अकबर सब्कादि बाहनें लाहनुप accomplish से पहले तस्पी वाले वह मुस्लमान है तो मुमन नहीं कहला सकूँ वह मुसलमान है मुसलमानों नहीं 72, 73 फिरके है एक दूसरे को काफर मनाफ़ कहते है मुमन की hole मुठी मेजीत में इरान नहीं का एमान ले जिने दिने पर लाएं मोमंट तप पनोगे जब नूर तुबरे दिल में उतर एए अहा हो जब दिल में नूर उतर जाता है फिर वह नहीं कहता है मैं सुन्नी हूं मैं शीय रहा हूं हूं मैं वहभी हूं वो कहता है वो लिम्हें पिद्र Fernando जब आम आदमी किस स्टेज पर पहुंग जाता है उसको नूर बोलते है अगर वो आलम भी है जहरी इलम भी है उसको नूर अलल नूर बोलते है और उन्ही के लिए अजूर पाग ने फर्माया है कि मेरे आलम बनी इसराइल की नभीयों की मानन होंगे और वाकी उनकी तोहीन दीन इसलाम की तोहीन है क्योंकि जो इलम इलम का तल्लक दिल से है जब वो बोलता है दमाग से दिल में आता है दिल में नूर है वो इलम भी नूर बन गया अगर दिल में नूर नहीं है तो फसको फजूरे जब वो इलम फिर दिल में आता है वो फित्रह मन जाता है और जिनके दिल में नूर है वही आलम फित्ने है उनको आलमि सु कहते है और उनके लिए हजूर पाग ने फर्माया जहल आलम से डर और बच इस थाभा ने पूचा आलम भी और जहल भी जिसकी जिस्की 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 आशिकों के दिल का माही तो यह तो मकाम मौमन का हो गया है नस में लाला जारी है मौमन है वली नहीं है मौमन है सिर्फ 24 गंटी लाला हो रही है नस में हो रही है लेकिन अभी वो मौमन है वली नहीं है वलायत क्या है यह गाउस पाक की तालीम क्या है हैं कि वलायत तेरे अंदर है जो भी बच्चा इस दुनिया में आया वलायत का रास ले कि आया है वो काफर का है हिंदू का है वुलायत ये है कि यहां पर आ है अधर हजूर पार के कदमों में है अधर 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 के हम मौजूद है वुलायत वो है तुमने देखा होगा रात को सोते हो दूसरे शायर में गूनते हो खाम है तुमनी होते हैं लेकिं तुमारे अंदर की कुछी जी होती है तुमारे अंदर में सत मखलुकें हैं बकेदा हूं उनके नाम है कलब, रू, सिरी, खफी, अख़ृ, अक्ष।भ, अन्ना, नफ्स नो, उनके खलीफे हैं उनको जुसे बोलते हैं 16 मखलुकें उनyasते हैं अब अल्ला अल्ला के नूर अंदर नसो में जब गया तो वो बेदार हो गई जब वो बेदार हो गई तीन साल तक तुमने उनको अल्ला अल्ला करें तीन साल के बाद तुम डट कर सोते रहे वो अल्ला अल्ला करते रहे उनकी खुराइक गोश्ट रोटी नहीं है चाना कबा का तवाफ कर रहे हो, अब उन चीजों के जिरीे वो जो चीजें अंदर बेदार हो गई 12 साल लगते हैं, सुना होगा कि फिलाम बज़रग में 12 साल का चला काटा, 10 का क्यों नहीं काटा, 13 का क्यों नहीं काटा, 12 साल में वो मख्लूकें जबान हो जाती है जस तबिवड़ garage हो जाता है नोकरिक에 काबल हो जाता है इसी तब बारा साल के बाद हुँ हजूरr conversion में जाने के काबल हो जाता है जब वह बालग होगी उसफेट वह तुमारी सोच की मौताज होगी तुम उसके ऐस्ताद हो तुमने सोचा तेखे हजूर पार क्या करें तुमने सोचा वो सीने से निकली हजूर पार के कदमों में अस वक्त बुल एशान ने फरमाया है कि लोग की पंज में ले तो आशे कहर वे ले लोग की मसीती ताशे कदमा जो लोग पांच वक्त रब को याद करते हैं नमास भी रब की याद है उनकी इंताब मस्जद है बाजमात हो जाएंगे और क्या करेंगे लेकिन जो लोग इसके साथ हर वक्त अल्ला ले करते हैं वो थाजूर पा के कदमों में पांच रहेंगे कदमों में पांच गए नमासे को गए अब तुमने सोचा देखिए उपर क्या हो रहा है तुमने सोचा ये मखलू के सीने से निकी उपर परवास कर गए फरिश्टों ने रोका नहीं रोकी कहने लगे जो कुछ भी है बैतल मामूर से आगे जल जाएगा वहां तो फरिश्टे भी नहीं जा सकते ये बैतल मामूर से भी आगे चलीगी वहां पहुंगे ही जहां रब की जाथ है जाहरी जुसम से अजूर परवाँ पहुंचे और इन मखलूकों के जरी ये वहां पहुंचते हैं उस वक फरिश्टों ने कहा कि वहागी इनसान अश्वल मखलुकात है उस वक्त का इस वक्त नहीं इसके बाद क्या हुआ कि तुम मर गए मरना तो सब को है हमारा अकीदा है कि मरने के बाद सब की रूएं खा नपी है खा वली है सब की रूएं असमानों पे चली जाती है ये हमारा अकीदा है अगर असमानों पे चली जाती है तो फिर दर्बारों में फैस कियों है फिर दर्बारों में क्या है दर्बार ऒाले की वी नुए अब्स आधीma उप्र आधी स्बili अलाح नमाज पढ़ती ही जिकर करती ही नोगों को फैस पुचाती ही और क्यामत तक उनका सुवाब उनकी रूख को मिलता रहेगा मुझे देखा मुसे लगा वहां भी मौजूद हैं मजदत अलफ सानी रहमत ला से किसी ने पूछा कि मैंने आपको फलान दिन खाने काबे में देखा फरमाने लगे मैं तो नहीं गया दूसरे ने कहा उसी दिन हजूर पाक के रोज़े पे देखा फरमाने लगे मैं नहीं गया तीसरे ने कहा उसी दिन हो उस पाक के रोज़े पे देखा कि मैं नहीं गया तो लोगों ने पूछा फिर क्या था फरमाने लगे मेरा अंदर था जितने भी यहां मौजूद हैं उनके अंदर वो अंदर मौजूद हैं अगर तुम उन 16 में से एक को भी जगा लो तो तुम मर के भी जिन्दा हो अगर तुम ने उनको नहीं छेड़ा तो फिर वो 40 साल के बाद खतम होना शुरू हो जाते हैं तो फिर जिन्दा ही मुर्दा हो फिर लाम अइक बाल फर्माते हैं ना तेरी जर्विकारी ना मेरी जर्विकारी अब मैं तुझे ल्लह कराओं या तू ल्लह करे वो ल्लह करने वाले चीज़ें खतम होएं अब क्या है गास पार की एक वक्त में नौ आजम उने दावत पकाई सुना होगा ना उनके घर याके खाना खाया बाद लोग तो कहते हैं कैसे ना ममकन है जो उनको मानने चाने वाले हैं वो कहते हैं ऐसा जरूर हुआ है पत्ता उनको भी नहीं कैसे हुआ है कहते हैं उनके क्रामत होगी क्रामत कर भी कोई सबब होते हैं गाउस पाक का जिसम मंबारक मस्जद में मुख्जन के पास था और वो जिसम के अंदर की मखलूकें उदर जा के खाना खा रही थी जो काम जिन और फिरिष्टें कर सकते हैं वोई काम वो मखलूकें कर सकती है अब अगर उनने खाना खाया होगा बैठी भी होंगी उठी भी होंगी बातें भी करी होंगी जिसमें उठनें बैठनें बातों की ताकत है नमाज में यही कुछ है वो सित्ते हैं उनकी नमाज खाने काबा में होती है और वो जो कहते हैं कि दरवेश की नमाज अरशे मौला में होती है कहती है न वो जिसम अर्षे मौला में नहीं जाता वो जिसम अंदर के चीज़े अर्षे मौला में जाना थे है और साब किसको मिलता है जिसकी है अब गोस फांओ का जिसम मौass शुवारे मश्रमंज़ में था आथ वो आजाद थी वही जिसम मारे कबर में चला गया तब भी हुआ अजाद है और आज तक लोगों को फैस पुचा रही है आवो दिल की सफाई के बहुत से तरीके है लेकिन जो इस उम्मत को तरीका मिला वो किसी नबी को भी नहीं मिला मुसे लिए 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 लि सोचने लगे किसी में ताब होगी जवाब भया एक मेरा हबीब और उसकी उम्मत मुसा इलाएस्लाम को जलाल आ गया मैं नभी होके एक उम्मती के बराबर नहीं जल्वा दे देखी जाएगी जल्वा पड़ा मुसा इलाएस्लाम बियोश हो गए किया वज़ा है कि मुसा इलाएस्लाम इस दुनिया में कौतूर में बियोश होए और अजुर पर्व सामने जाएके मुस्रा रहे हैं बेख उच्छ तो वज़ा होगी मुसा इलाएस्लाम के जिसम में यहार आमानों का सिफाती नूर था जाथ की ताब ना सका अजूर्पा के जिसम में इसमें जात का जाती नूर था जात जात के सामने मुश्ट रहा अजूर्पा के तफैल वो इसम इस उम्मत को मिला तब इसको फजीलत हुई उम्मत इससे डरती है या महरूम है एक खडीश रिम है कि क्यामत के दिन उम्मतों की पेचान नूर से होगी तुम्हारे शकल के कई आदमी होंगे आएंगे आच चुके होंगे नाम के भी नहीं यह यह रहमानों से चम्म करें मुस्वा इसलाम की उम्मत ये या वदूदों से चमगरें दौद UND invece की मंत और ये जो अना उसे चमरेंगे हजूर पाथ की मत तेरा शाओी मेरा शाओी और दिन पर है किसकी शाओी और दीन नभी का सचा दाई वह एस हम जिससे तुम तुम इस होई तुम कहते हो कि हमको सब उम्तों से फजीलत है शकलों से नहीं है शकलों से यहुदी तुम से बेते रहे है उप पैसे से भी नहीं है पैसे से सही तुम से आगे है तो तुम सो किस चीर से फजीलत है फजीलत इसमे जाद से है लड़ने में फजाया सबसे बेते रहे क्यों? वो जहाज है उसके पास जहाज से लड़ती है अगर उसे जहाज चिन जाए तो वो बंदूग वला उसे बेते रहे जब तुम से इसमेजाद चिन गया तो वो सफाते इसमावाले तुमारे पे हुकमरानी कर रहे तुम उनके मोताज और हमने यूके में देखा हर मसल्मान उनका मोताज है क्यों मोताज है इसमेजाद चिन गधा ये इसमेजाद किसी नबी को यो अनिमिला घौत रहे ये तुम गो मिला है सबसे पहले अजूर पाक को अता हुआ अजूर पाक से फिर नौव साहब अकराम को मिला जिन्हों ने इस से सिलसला प्हलाया ये चश्टी, नक्षबंदी, काद्री उस इसमें आते हैं ये नौव सिलसले से कटते कटते चार रह गए अज़ चार मैं से भी तीन रह गए वो सरवर्दी भी कट रहें क्योंकि वो जिकर अल्ला को छोड़के सिर्मनाद खानी में लग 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 लग, उसने दिल को छोड़ दी नौव साहब एकराम से फिर ये बाराएं मामों को मिला जो वक्त के गउस थे बाराएं मामों से फिर लेके ये गउस पाक को दे दिया तब आप गौस आजम के लाएं अब इसमेजाद गौस पाक के पास है आपको कहीं से मिले खाम में मिले किसी शेक से मिले आप गौस पाक के मरीदों में जले जाते हैं जिन लोगों को उनके जमाने में मिला वो उनके असली मरीदे हैं जिनको उनके जमाने के बाद किसी भी वसीले से मिला वो उनके दाखली मरीड है भास पाक ने सतर मरत बाला ताला से वैदा लिया है कि मेरा मरीड इमान के बगार नहीं जाएगा फर्माते हैं मेरा मरीड मेरा हाथ बहुत बड़ा है तो एमान से कभी भी नहीं जाएगा फर्माते हैं मेरा मरीद कौन होगा मेरा मरीद वही होगा जो जाकर होगा फिर फर्माते हैं कि मैं जाकर उसी को मानता हूँ जिसका दिल अल्ला ला करे उस जबानी तो जबानी तोता भी अल्ला ला कर लेता है उस अगी सुल्टान पूर रहम तुल्ह के कबूतर भी अल्लाला करते हैं तो क्या वो गौस्पा के मरीद हो जाएंगे आपने सत्तर मरत बाला से वैदा लिया है उदर अदिस ही कि जिसकी जबान पे मरते वक कल्मा होगा बगेर साथ किताब के जन्नत में जाएगा अदिस और कौल टका गए अब बगेर साथ किताब के जन्नत में कैसे जाएगा हर आदमी का गुमान है कि मुझे कल्मा आता है मरते वक पढ़ लूँगा लेकिन हाजारों में किसी एक का सुनते है कि कलमा पढ़ते पढ़ते गया मरने से पहले जबान ही बंद हो जाती किसी की तीन दिन पहले किसी की किई दिन पहले वहाँ शर्त है मर भी रहा और कलमा भी पढ़ रहा आज़त इमाम राजी रहमत अल्ला जिन काभी इन्होंने किसा बताया भी उन्होंने कलमे के इतने तक्रार किया कि उनकी जबान अरक कलमे मेराती है लेकिन जब बाते करते तो कलमे बंद हो जाता क्योंकि जबान कलमे मेराती हुई थी मौत का वक्त आगिया अब शेतान ने सोचा ये कलमे पढ़ते पढ़ते जाएंगे हैंको जन्ति हैं बगेर रिसाब किताब के जाएंगे ऐसे करूं इनको उल्जाद हो ताकि कलमा ना पर सके इनका इसाब किताब को होना आ हला उसने आगे पूछा बताओ भैट तुमने अन्यरब को कैसे माना दलिल दो दलिल दी 99 दलीले दे दी उसका मकसिद था कि दलीलों में इनकी जान निकले कलमा न पर सकें उतरहसद नजम को बहुत दूर से देख रहे थे और पानी का छेंटा मारा और काया नादान तू कहें मैंने बगर दलील के रब को मना और कलमा पर और तीन दोफ़ा तक्रार करी रूप परवास करी और शैतान ने ऐसे लोगों को भी नहीं जोड़ा जिनके जबाने हर रक कलमा पर रही थी आम आदमी कैसे कह सकता कि मैं कलमा पर लूँ लेकिन जो वहुस पाक के मरीद है वहुस पाक हर माते है अगर मेरा एक दफ़ा कोई मरीद हो जाए एक दफ़ा उसका कलम जारी हो जाए उसकी जिन्दी कुनाओं में में गुझे मरते वाक उसका कलम जारी हो जाए तेरा शाही तेरा शाही और शाही और दुनिया पर है किसकी शाही गार शाय गार शाय अंधर म कार्पण के बस्त पमलंग रहेंके घौर तेरे संख रहेंके तुनिया बाहे देंग रहेंके अप यहां का मरी था उसके दिल की दर्गन नाला करी थी वो मर भी रहा था अल्ला नाला कर भी रहा अदीशी में जुबान के मतले के है ये जुबान खाब वो जुबान उस दिल की जुबान को इस जुबान से सतर कुना ज़्यदा फजिलत है मर भी रहा चा लाला कर भी रहा था अत्ता मर गिया फिर भी टेड़ से किर लाला करता रहा पहले जान निकलती है बाद में जिल की दड़कन बंग होती है बगार साथ कुछा को जनल में कैसे चला गया कबर में चला गया आगे लूंकर रकीब सबसे पहले पूछते हैं बता तेरा रख कौन है पूछा तेरा रख कौन है वो खामोश है कवन पीशे हेट आया लक्स अल्ला चमर करा है देख ले जो पॉलीस वाले होती है पॉलीस की मौर जो अल्ला वाले होती है उनके ल्ला पर बहुत तेरा शाही तेरा शाही तो सख फरिष्टे कहते हैं बूनकर नकीर कहते हैं आराम से सो जाओ तू जान तेरा रभ जाने हमें तो शर्म आती है तुसे क्या पूचे उसके पाद पर एक और फ्रिश्टा आता है वो 360 साल के जो आप कफन पर लिखे जाते हैं उन्होंने कुछ नहीं लिखा उसका नाम अमान है उसने लिखे के मताबक रूख को बर रख में लेके जाना है वहां कुछ भी लिखा रूख को देखा अल्ला अल्ला से चमक नहीं लिखा उसको रिजवान के पास ले जाता है कि इसको बहशत में दाखल कर वो कहता है इसका इसाथ किताब ला वो कहता है ये चमक दमक ही इसका इ इस तरुके से वो बगारि साथ किताब के जननत में जाएगा और गौसपा की मरीद बनते कैसे जाकर कल्बी बनते कैसे दिकीन करो जो एक दोफा गौसपा का मरीद बन जाएगा कोई खौफ और कोई डर्नर लेकिन रहास रांक बनता कैसे है यह मसला बड़ा मुश्कुल है ग्यार में देने से मरीद ही बनता मुहिब बनता है मुहिब है अगीतन मंदा है मरीद ही मरीद कैसे बनता है गाउस फायक ने खुद भी मरीद मनवाए और अपने एजेंट भी छोड़े हुए है जो उनके मरीद मनवाता है जब किसी को जिकरे कलब दिया जाता है उसके होलिये को फिरिश्टे बैदल मामूर में ले जाते है साथ दिन के अंदर अंदर है बैदल मामूर वाली मखलूक से अल्ला ताला खुद कलाम करते है पूछता है इसको कौन ले आया जहां से जिकर अता हुआ है कि मैं लाया क्यों लाया ए अल्ला तेरा दोस्त बनाने के लिए अब अगर अल्ला के मर्ज़े नहीं है उसको दोस्त बनाने की तो हो कहेगा मुझे दोस्त नहीं चाहिए पिर आप ख़जार कामलीन के पास गएं कोई जिकरे कलब जारी नहीं हो सकता है अगर उसकी मर्जी होई फिर कहेगा इसके जामन को ने जाये झाए थै मैं यसरा गवाई को लिएदेगा? फिर जिन दोदर्बारों पर जाये करता था वो गवई देते हैं हम इसको जानते हैं पक्का सुनी है वो उसकी गवई देते हैं तब कि अगय कोई न दें जो हो जाता है अच्छा तस्धीक कौं करेगा पिर अजूर पात तस्धी करते है कि अभूर पात तस्धी करते हैं कि यंद। अब वो जैसा भी है वो जमानत वाले जाने जोटेरे संगु रहेंगे और नी लोगों के लिए है जिनकी शिपाइद कनागी जाएगी उन्ही के लिए क्योंके उन्ही के लिए जाम हम देए और ये दो इल्म है तुम्हारे पास इल्म बातन और लिम्ज़ जहर ये दीन इसलाम के दो बाजों है एक बाजों से प्रिंदा उड़ नहीं सकता जो लोग नमाज पढ़ते हैं उनको शैतान रोपता है नमाज पहली जिकर में किया है ताकि वो एक पर में रहें और जो लोग जिकर करते हैं उनको शैतान होकता है जिकर कर लिया आद नमाज में किया जहर वाला को अधर होकता है बातन वाला को अधर होकता है लेकिन जो लोग सिर्फ जाहर में हमने देखा है कई साल हों बस्तों कोई चक्र लगा रहे हैं मिला कुछ नहीं और जो लोग नमाज को छोड़के सिर्फ जिकर में हमने उनको जंगलों मा देखा वो जंगलों के चक्र लगा रहे हैं मिला उनको भी कुछ नहीं मिला उनको जिननों ने जहर को भी सुधारा और बातन को भी सुखान अल्लाः और यकीन करा इन दोनों इन्मों के बगार नमाज भी को नहीं होती नमाज में तीन ही शाष्टे हैं अल्ला ताला ने हजूर पाक को फर्माया कुल हो बल्ला अख़द कह दी जी अल्ला एक है आपने आमीन का हजुर पाक ने लोगों का कहदव आख़द और ला है जियंकिया जिन्नोंने आमीन का वो मुस्लमान होए HOने नहीं माना वो काफर है जिन्नोंने हीलोज जोकरी वो मुनाफ़द होए अब मुस्लमान किसके कहते हैvens यही एक नकता है आगर समय में आ जायता है और मिस्लमान अपने दिल को कहता है कह दे हाँ लावगा वह जुआब देता है करमे आटा ही नहीं हो हिलो उजद करी नहों फिर कहता है All अभिए नियाद है दिल कहता है नहीं विऻ भी मारों है इहलो उजद करी नहीं लामी अलेद काफरों की सबान निक्रार नहीं करती मुनाफ़ों के दिल तस्दीग नहीं करते और फास्कों के जिसम अमल नहीं करते बताओ तुम्हारा दिल तो मुनाफ़क था यह नमाज दिखावा है तुमाजों के लिए तुमाजों के लिए तुमाजों के लिए तुमाजों के लिए त बढ़ा अच्छा अदनिये biggest God Almighty Lord ना अमलों को देखता उने शक्लों को ना तरी बारी को और देखता उना तरी सज़े ndaaroka Urniyot को देखता प्रा उसमें उम उस श्यार एगे, जिसको अल्ला देखता है उसमें कारोगा जिसको अल्लाद देखते है उसमें कारोगा है ये नमाज दिखावा है सारी उमर पढ़ते हैं अकेले में पढ़ते हैं तब भी दिखावा है और ये नमाज तबाई भी है तबाई कैसे लोगों ने का बहुत अच्छा अजमी पांच भेका नमाजी है तकबर आया है और दूसरे नहीं कहा तहज़ भी पढ़ता है और तकबर आया और एन दिन बे नमाजी को देखा बड़ी अकारत से देखा कि मैं तुझे बेतर हूँ और यह नहीं पता तकबर इसाजी लिए खुआर कर नमाजे वह भी पढ़ता था उसको तकबर नहीं कबड़ किया ना जब उसमें तकबर के इंतहा होती है तर चाहता है इस व्च्ब च्ब्स सारी नमाज़ां counted हुम कहते हैं चैनल ह univers ל-p chuck आफजल है सारी सुरते में उत्माइफ़ अपनाता ही जब सारी सुरते में उत्माबले के लिए फिर कहते हैं बुझ में ते न हुस्धु पड़क में क्या फ़र कहा वो दो मेरे बड़े फाहे के तरह है जब याता कर तो उसी मानी चला दिया वो नमाजें उसका इमानी ले बैठी ये नमाज सूरत है इसको हरा भी पढ़ सकता है इस पकापड़ना कोई कमाल मन दे बातर फिर्के वाले ये नमाज बढ़ दे क्या बज़ा है कि एक नमाज तबही बन जाती है और वो ये नमाज महराज बन जाती है ये मुसल्मान की नमाज आए जो तबही बन गी बातर फिर्कों में तकसीम कर दिया मौमन की नमाद है जो मेराज बन दी मौमन पहले मौमन बनना शाह है जब मौमन बन गया उसके लिए तुम् Continue सबसे पहले अल्हां अल्हां सेखनी होगी दिल की तरदनों को अल्हां अल्हां नलगाना होगा उस लोत तुम कोशिश करोगे काम काज करता रहूं अल्ला अल्ला होती रहे इसको बोलते हैं रस्तकार में दिल यार में पिर कोशिश करोगे कोई अखबार साला पढ़ता रहूं अल्ला अल्ला होती रहे कामया भी हो जाएगी पिर कोशिश करोगे नमाज पढ़ता रहूं और अल्ला अल्ला होती रहे उक सुक्ष जबान कहेगी कहे दिल कहेगा अल्ला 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 असमत दिल कहेगा अल्ला अल्ला लामियालिद वालामियुलद दिल कहेगा अल्ला जबान इकरार कर रही है दिल तस्दीश कर रही है जिसम अमिल करा है अब जो जबान में हो दिल में जबान जिकर मुफसल में और दिल जिकर मजमन में जबान दलील से मनवारी है कि कह दे लगारी है और दिल बगार दलील के मान रहा कि लगारी है जबान का तस्रफ है अमरीका से बोलते हैं जहां सुनते हो और दिल का तस्रफ है जहां भूचता है अर्श मौला वाले सुम्हारी तुम्हारी इस नमाज को ये अर्श मौला में पहुंचाएंगा, वो नमाज मुमन का महरागा है अर्श मौला में और अधर अधर सेहर कर में अतराज निए एक चीज़ मेरे लिए छोड़ देना चोटासा अगर तुने उस नहीं दुने दुन्या मेरे तलगा दिया तेरा मेरे तलग खतं ही हो इस ने अपने तलग के लिए तुम्हारे अंदर ये टेलिफून रख दिया अगर तुझे मुझे राप्ता करना है त bạn आप इस टेलिफOOD को साफ कर ले जब ये टेलिफून साफ हो जाएगा तेरी नमाज क्या, तेरी हर बात मुझे तक को जाए गए अद्धाव मैरे रिसाना पो, आदाउसिया अब लोग वल्यों के पास जाते हैं, दौाए के लिए जाते हैं, वो दौा खुद भी मांग सकते हैं, मांगते हैं, कबूल नहीं होती हैं, कबूल नहीं होती हैं, टेलिफून ही को नहीं है, टेलिफून होता वाज उपर जाते हैं, टेलिफून ही नहीं है, वल्यों के पास ट यह जो दर्बार वाले होते हैं यह जो इनकी मखलुके हैं वो लतीफे हैं वो हैं इनकी रूँ अदर नहीं हैं इनकी वो मखलुके हैं अंदर की मखलुके हैं वो यहां बैटी हुई है तो अल्ला ताला फर्माता है मेरी एक मखलुक है जिसको मेरे सुआख कोई नहीं जाना भाई फरिष्टों को भी तुम जानती हो जिन्नों को भी जानती हो सब को जानती हो ये एक मखलूग है जिसके अपर एक रहाद है लोगों को वो फरमाता है इसको मेरे सुआख कोई नहीं जानता ये एक नूरी मखलूग गया जो तुम्हारे अंदर से निकली हुई है और तुम भी इसको नहीं जानते है और जब ये नूरी मखलूग नूर के ज़िए जवान होती है फिर जब ये नूरी आथ उठाती है तो अल्ला तुम बड़ी जल्गली दिवाब चबूल करें तेरा शाही मेरा शाही आश्कों के मिश्द के दाई इस वक्ति ये है कि वली की निस्बत के बगएर गुजारा नहीं है लेकिन निस्बत भी वली की होता अगर कोई शेख नबी नहीं है तो नबावत का दावा करता है तो उसको काफर कहते हैं उसको मानने वाले भी काफर होगे अगर कोई शेख वली नहीं है तो वलावत का दावा करता है तो फिर वो क्या होगा काफर नहों लेकर कुफर की निस्दी को उन लिया है और उसको मानने वाले भी कम्मख्त और बेन से ये वलायत वरास्त नहीं है अगर वरास्त होती तो नुबूर वरास्त होती वह अला मगाम है जब नुबूर वरास्त नहीं है तो वलायत कैसे वरास्त है अब हमने यहां भी देखा जगा जगा देखते हैं कि बहुत से लोग जिनको खाब आगी सची खाब एक होगी वली बन गए तावी देना शुरू होगे किसी सज़ादा नशीन होगे गदी नशीन होगे अपने आपको वली बन यकीन करो जिए वो लोगों की अमरें बरबाद कर रहे हैं वो लोगों के कादल नहीं तुमारें अंगर वो मखलुके हैं जिनको बेदार किया सकता है वो मखलुकों की तरुफ जाते नहीं तो मखलुकें खतल हो जाती हैं नोग दो कातल हो गए निए वली उसको बोलते हैं अगर तुमारी वजिर आ Dewस्टी है या उसे बाचीत हो या उसको देखा हुए ना देखा हुए है ना बाचीत है कहते हैं हमारे इसको उसकी है नहीं अगर तुम वलाइत का तुम को है तो या अल्दा का दीदार हो या उसे हम कलाम हो तेरा साही मेरा शाही तोषाही अगर हम पतलाम acts दी नहीं हैं और दीदार दी नहीं है उसका तो मेरे को जहन्र में लेगे जाएगी और जो साथ मारा जो माल इा, जो बैट दिया हुआ है वो भी तुमारे साथ दिया जाएगी अब अब वलायत की निशानी क्या है पहले जमाने में अगर को कहता है कि मैं वली हो गया हूँ ओ आट दस में से चार पॉइं रोशन जमीर होते हैं गलत हो गलत है आप में जिगलाम में इनने बहुत का दावा किया तो रोशन लोग इतने पे जमीर हो गया हो गया हूँ सबसे पहले वली के दामुद पक्रने से पहले बस एक नुस Кाहा है तो by ​​ सबसे पहले तुम अपने दिल की धर्थनों को अल्ला आला में लखा लो जब ये अल्ला आला में लग जाएंगी पिर कोशिश करना है काँ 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 करता हूँ अल्ला अल्ला होती है तसली हो जाएगी पिर किसी वली के दर बार पर चले जाना जब दर बार पर जाओगे रिकत तेज हो जाओगे या ल्ला तेज हो जाओगी समझोगे यहां भी वली है फिर दूसरे सर बार पर चले जाना वहां भी रिक्कत हो गी जिकर तेज़ हो जागा समझना यहान भी वली है अर्दीषी में का वली की पैचान जिसकी मेहबल में ल्लाला लेशन हो जाए भै तुमारे दो अंदर ल्लाला ती वहां और तेज़ होगी तूम पेचान महें ले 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 हैं नूम बंदरियों फिर क्या पेचान होंगे फिर तुम अपने पीर हो मुर्शुकित के उलिजांगे अगर वहां भी इती है तो पिर तुम्हारे यकीन कामल होगया अदुम tuh जैसा भी है तुम्हारा ख़त भारा रहे थे अगर फिर वहां दो तीन दफ़ा जाना तीन दफ़ा शर्त है तीन दफ़ा जा कि एक दफ़ा भी नहीं हुई तो फिर सभी सुल्तान भू फर्माते हैं उसको तुलाग दे दे बलके उनों नहीं कहा है तो उसको स्पोरी में बंग करके तरिया हमें बहा देना फिर जब जी तुम्हें मिलेगा तो वली मूर शुर्य मिलेगा यह इसकी पहचान नहीं इसके लिए हम तुम्हें ना बैद करेंगे ना कुँ नजराना लेंगे यह एक राज बिले था वो तुम्हें बता देंगे जब यह तुम्हारे अंदर राज आ गया अब सुने को सुनारी कस्वटी से परक सकता है दूसरा नहीं परक सकता उस वक्त तुम खुद जोहरी बन जाओगे जब जोहरी बन जाओगे फिर जहां भी तुम को बेतर मिला बाँ जाके बैत हो जाओगे इस वक्त हर आदमी को यह गमान है कि अल्ला ताला मेरे पर बड़ा मेरवान है क्या हला है बड़ा करम है क्यों इतना बड़ा अफसर हूँ करम ने दोर क्या और दूसरे से पूछते है क्या हला है क्या हला है करम ने दोर क्यों और तीसरे से पूछते है क्या हला है क्या हला है करम ने दोर क्यों तुमसे भी ज्यादा उनके पास है जो काफ़ों को दी वो तुम को दी तुमारे पे क्या करम हुआ वे क्या करम हुआ अगर तुमने उसके करम देखना है गवादी तुमारे उसके करम है तो उसके जिकर में लग जाओ दो चार पास है तिन में अंदर से लह लह शुरू होगई, तो उसकर पर जह करो है, और नहीं च Laan है, तो मेरा जिक्र करना है, तेरा सब्सक्राइब करम भी करम है अब इसकी एक जाज़त उपर से है एक जाज़त नीचे से है उन्होंने जाज़त उपर दे दिये वो शैतान तो नीचे यहां भी उन्होंने अपने माफ़स चोड़े है अब तुम यहां सारी राद एक बाद करते रहो शैतान को कोई परवा नहीं है वो कहता है ठकता रहा तेरा दिल तो मेरे हाथ में जब जी चूँँगा मुड़ दो लो और तुम एक दिन शिकायद भी में बड़ा ताहज़त गुज़ार था मुझे इस दिल मनवर हो गया यह तुसारी अमर के लिए मेरे आथों से गया बाद जी बस्ताइमिर अमिर अमतला जंगल में चले गए जब बाकी पार्द करते तो इस से तान कोने पे खड़क देखता रहे लेकिन जब वो अल्लह के जर्बे नकाते तो क्रीब आगे उनको सताता सहा आवे बस्हिरत हैं एक दिन डंडा लेकि उसके पीशे बागे आज इसको मारूंगा आवाज आई याई बाद जी यह धिन्डों से नहीं मरता यह अल्लह के नूर से तू इतना जिकर कर इतना जिकर कर ते नूर अल्लनूर हो जाए जब बाद जी बस्तामी रहमत अल्लह नू कुछ लोग जिनको दिलों पे अमान लिख दिया वो लख लुद आ इमानी कुछ लोग अल्ला ला करते रहते हैं उन पे हजूर पाक का रोज़ मुबारक दर्ज हो जाता है फिर वो कहीं भी है मद्दीने में और कुछ लोग अल्ला ला करते हैं उनके दिल पे खाना कावा ब लेगा कि बातरी मखलूफ जिन फरिष्टे उनको सजदा करें बड़े कब रहे इस्तजराई तो नहीं हो गया सजदा तो एंसान को जायज ही नहीं है ये मुझे को सजदा करें आवाज आई गब्राओ नहीं कि तुम में सजदा नहीं करें और जो तुम्हारे इंदर खाना मुझे का जब बसा नूरी अर्वा से सजदा उसका प्रणा कर जा तेरी बुनियाद इबरहीम lets में गारे मिट्टी से रखी इसकी स्क्राफ कर और वह वह उसका त्वार करना चम्हारे है और इस बात पर मन्नुत मसूर शाह मनसूर को फौनसी हूई वो कहते थे तो उसकावम क्यों जाता है वो तेरे अंदर काबा इसको काबा मना बेतर हैं कि वो काबा इसका दुआफ करें और शेयतान को पता है कि जिकर अल्ला अल्ला से आदमें इन मरातब तक पहुंच सकते हैं फिर उनको रोकड़ी कोईश करता है पिर उसके पास शेटानी जिनात है बेमा असला अ हुकम देता है जाओ इसको बाद करो परबाद करो कुछ भी करो ये लख अल्ला इसके अंदर नो जाए इसको जहरी बाद में लगा दो लेकिन नौफ़ में लगा दो रोजों में लगा दो लेकिन दिल की तरफ़ी देगे जाए अब तुम्हारे पास तो एक दिन भी नहीं है उनका मकाबला करो वो आएंगे तो में सताएंगे बाद नियाए बिमार करेंगे बाद नियाए पागल भी करके जा सकते लोग डरते हैं कि अल्लह उसे पागल हो जाते है लेकि जहां से इसकी इजास्त होती है अधिया उनको भी एक रह्मानी फोड देता है तुपलि उस शैतानी फोड तुपली और वो रह्मानी फोड शैतानों पे तूपली और वो रह्मानी फोड उस वक्तिक omเรา साहदेगी जब तर तझ और ने खेता है फिर बंदा नियरे बंदा नौाग बन गए फिर वो घरीब नौाग बन गए पिर वो घरीब नौाग बन गए तेरा माई मेरा माई अर जिन से हमने नहीमत बाई बहुत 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 चान अरवा जञाए बहुत पाल। लौई हमने बहुत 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 करे otherwise we are love, Lord, Lord रोजाना काली पिंसल से सफैद काउज की ओप श्यास्ट मर्तबा अल्ला लिखेंगे बड़े खुशकत लिखें बड़े प्यार से लिखेंगे हैं ओसकता उस वक्त देख रहो फाजर की नमाज के बाद बहुत अच्छा वक्त है वरना जब भी आपको वक्त मेशस्र हो जाएंगे अगर फारग हैं तो दिन में कई बार सियास्ट मर्तबा लिखेंगे जब भी लिखेंगे निखेंगे कलम उठा ले, थोड़े दिन आप लिखेंगे, एक वक्त आएगा जो आप कागस पे लिखते थे, वो आपकी आँखों में तेहरना शुरू जाएगा, किसी भी चीज़ को आप प्यार से देखें, उसका नक्षा आपकों में आई जाता है, जब आँखों में आता है, पिर ख्र आँखों में कशिश है, कागस से, आँखों ने कھیج लिया, दिल में आँखों से भी जियाद कशिश है, अब आँखों से फिर दिल पे उतारने की कोशिश करे, तवज्जों से, फिर अगर रबन हम चाहा, जो आप कागस पे लिखते थे, वो दिल पे लिखा नजर आयेगा, उस भख दिल की धृकंतेद हो जाएगी टिक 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 के साथ ल्लहू बनाएगा। बाद üzbalance लॉला लुड थ। बूर करते हैं। बाद दिल लॉला कुछ भी कभून करने हागा। रात तो सोने लगें, उंगली को कलम ख्याल करके, दिल के ओपर लगते लगते सो जाएं, इसी में नीदा आ जाएं, एक तो बड़ी प्यारी नीदा आएगी, आदमी की फित रहता है, रात तो सोता है, कुछ सोचता है तब उसको नीदा आती है, लेकिन जो सोचते हैं सुचता होता है, वो तो सिर्फ नीद के लिए सोचता है, अगर उल्ला अल्ला करता ही सोचता है। इसी की मस्दी में सोचता है तो, इस दुनिया में रोजाना 70,000 फिश्टा होता है, सबसे पहले हजुर्पाक के रोज़े की हाधी देता है, इतने फिश्टे हैं जो एक दफाए हैं क दोबारा उनको मौका नहीं मिलेगा सबसे पहले हज़ूर पाइक के रोजे के आज़ी देता है फिर उन लोगों को ढूट दा है जिनका तल्लक हज़ूर पाइक से फिर वो क्या है करामन कात्वीन से पूछता है इसका आखी अमल क्या था जब यह सूने लगा था अल्ला ताला इसको भी बहुत खुश्च के और यह अल्ला हूँ पढ़ते पढ़ते उसे की मस्ती में सो गया था फिर उख कहते हैं खामोश रहो वास्ता बात करो शायद उसकी याद में आख लग गी हो क्योंके सोते वक्त जो नियत होती है खाम में भी वही कुछ होता है ओ अल्ला हूँ पढ़ते पढ़ते सो गए और खाम में भी अल्ला हूँ करते है सुबा उठो आफस जा रहे हो खाम बार जा रहे हो जिकरे खवी करते है जिकरे खवी आओ रहे है जिकरे कल्बी करते है जब तक दिल की धड़कलों से नहीं मिलता उसको जिकरे कल्बी कहते है जब दिल की धड़कलों से शुरू हो जाता है उसको जिकरे कल्बी कहते है वुजू हो या नहो आप दिल को पानी से वुजू कैसे देंगे सारा दिल पानी में पढ़े रहे पानी तो दिल में जाएगा तो दिल का वुजू कैसे हुआ जब ही अल्जा का नूर इस दिल में जम्हा हो जाएगा फिर वो इस दिल को दोएगा उसको बोलते है वुजू कर ले शौक शरावांदा और वो वुज़ू गड़ी गड़ी नहीं कहते हैं जिन्द्री में एक बार ही का लिए बाद लोग जलाली होते हैं बाद जमाली होते हैं अगर जिकर के दोरान थोड़ा गुसा आए दुरूशी पढ़ें वो इसको ठंडा का लो फिर जिकर करें फिर अगर घुसा आता है फिर दुरूशी पढ़ें फिर उसको ठंडा का क्योंके कानून खुद्रत है गर्मी के बगार कुई चीज नहीं पकते हैं यह फसल है यह भी गर्मी के मुझा नहीं पकती हैं लेकिन जब ज़्यादा गर्मी होती है जले लगती अल्हा बारिश पकत, गर मेर्मी हूंडी, वो भी गर्मी के मुझा नहीं पकती है लेकिन जब जले के होती हैं तो पानी का च्ञेटा मारती है और यह सिंहा ये भी अल्हा उपकत ते होता है अश्छणा करते हैं हम के जब श्योंदित आती हैं के दिल लाला करते ख्याल आते दुनिया की छोड़ो जंगल में जाएं वो दूरुशी पढ़ लेते जिकर बंध हो दूरुशी पढ़ लेते उनार मनूना। आपने सुना होगा ये किताबों में जरूर बजर्गों ने पड़ा होगा तो पहले लोग किसी बजर्ग के पास जाते हैं तो वो उनको बोलता दीवार बनाओ शाम को कहता गिरा दो फिर दूसें से कहता दीवार बनाओ फिर शाम को कहता गिरा दो जरूर सुना प्रा ओगा समझ मैं नहीं आठी दिय Logh उसमुरु का क्या फैदा है या उस बनाने वाले का क्या फैदा है या उसमुर नहीं आरे का जब रूल उसको दीवार बनवाता गराता और रूल उसके दिल के प्रहाप भी रखता जब देखता कि उस वर्दश से उसका दिल दड़कना शुरू हो गया पिर कहता है अब दीवार को छोड़ इस दड़कना के साथ अल्ला अल्ला मिला है अमीर कलार अहमत अल्ला एक बज़रो गुज़रे है उनके पास 20-25 आदमी जाते है कहते हैं चलो को बड़ी खेले वो कहते हैом, हम तो फ kayd के लिए आए फरमाते हैं अमारा फैस कबड़ी के लिए जिसको खेलना खेले rigor जिसको जाना ज़ए वो एक दिन कबड़ी क्ये रहे थे लवह उस दिन नक्ष्ट बन रहे हैं उस लप को बड़े आलम थे वो उनको पास फैस के लिए पांगे लोगों इससे फूचा है कहा है अमीर कलाल उनोंने कहा वो कबड़ी कह रहे है उनोंने कहा वली तो कबड़ी नहीं खेलता हा महा इतना सफर करके दिर आ गया वापस जाने लगे जमीन ने उनको रोग लिए बाद में वही पहावलती हुब दोड़ते हैं हामते हैं कामते हैं जब दिल की दख्रक्री उपर दी कहते हैं आपको बड़ी उन छोड़ो अब इनके साथ लाला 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 कैना हैं दरबार वाले कएसे रहा हैं लोग दमाल करते हैं नाशते हैं दमाल करते गर जाते हैं तो हमने केयों की जबानों से दमान दम दम मस्वलंद में आपके अर्षी के आलत में और कह एकलांद कि आप क्लंदर सर दील vine अगर आज उस प्लमाब से दिला उस से होती है उस वफ तक जहां ये अल्लहू की जर्बें लगाते हैं अल्लहू गंटा डेड़ गंटा आप जब जर्बें लगाएंगे तो वोई पोजिशिर पैदा हो जाएगी वोई जो दुमाल से होते हो जाएगी वोई आपके दिल की दर्कने उपर आएगी जब दिल की द्रकने हो बहें तो इनके साथ Allah हुम रहें बार-बार करेंगे अल्ला ने चाह जिसको चाह उसकी द्रकने हैं अल्ला ने तब्तित हो जाएंगे इसके लिए इजास्त होती है जो लोग इजास्त लेना चाहें ना बैठ ना नजराना है अगर तो अल्ला ले शुरू हो गया तो दौा दे देने लो अगर अल्ला ला ना हुआ तो तुम्हारा क्या बिगड़ा तुम अपने गार बैठे रहे ना हम अपने गार जो दो चाहर प्रेक्टेस करी उसका स्वाप मिल जाएगा बला ले जिए जड़ा पीशे अट जाएं ज लुड़ा कर दो